नमस्कार दोस्तों, करंट अफेयर की इस वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस करंट अफेयर की वीडियो में पिछले छह महीने के अत्यंत महत्वपूर्ण व्यक्ति विशेष प्रश्नों का रिवीजन करेंगे। प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण है, परीक्षा में पूछे जाने की संभावना रहेगी, इसलिए आप सभी लोगों से निवेदन है कि वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। पहला प्रश्न, हाल ही में 18 जून 2021 को भारत के महान एथलीट मिल्खा सिंह का निधन हो गया। मिल्खा सिंह के संबंध में कौन सा विकल्प तथ्य सही नहीं है? यहाँ मैं बता दूँ कि यूपी के एग्जाम्स में तिथि पर प्रश्न बनता है। 18 जून 2021 को याद रखिएगा, इस दिन जो है महान एथलीट मिल्खा सिंह का निधन हुआ है, 18 जून 2021। अब बाकी के स्टेटमेंट्स देखते हैं। पहला स्टेटमेंट, मिल्खा सिंह ने वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन में एशियाई खेलों में 200 मीटर और 400 मीटर की रेस में स्वर्ण पदक गोल्ड मेडल जीता, सही बात है। वह देश और विश्व में फ्लाइंग सिख के नाम से फेमस थे। इनको ये नाम पाकिस्तान ने दिया, पाकिस्तान के जनरल अयूब खान ने। तो याद रखिएगा, ये टाइटल किसने दिया फ्लाइंग सिख का? पाकिस्तान राष्ट्र द्वारा अयूब खान वहाँ के जनरल थे, उन्होंने फ्लाइंग सिख कहा था इन्हें। तो ये भी प्रश्न बन सकता है। वह वर्ष 1960 के रोम ओलंपिक्स में 400 मीटर रेस स्पर्धा के फाइनल में चौथे स्थान पर रहे, ये बात भी सही है। ऑप्शन डी यहाँ पे गलत है। तो पहले का जो विकल्प तथ्य सही नहीं है वो है ऑप्शन डी। चलिए आगे बढ़ते हैं। 17 जून 2021 को किस देश के पूर्व राष्ट्रपति रहे डॉक्टर केनिथ डेविड कोंडा का निधन हो गया है? तो दूसरे का सही जवाब है जाम्बिया। जाम्बिया दूसरे का सही जवाब है ऑप्शन बी जाम्बिया। प्रश्नों को देखते जाएं, उत्तर मैं बता रहा हूं। कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने देश के सुप्रीम कोर्ट में पहले किस अश्वेत व्यक्ति और भारतवंशी को जज के रूप में नामित किया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तीसरे का सही जवाब हो जाएगा option A Mahmood Jamal. Mahmood Jamal. Canada के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने देश के सुप्रीम कोर्ट में पहले किस अश्वेत व्यक्ति और भारतवंशी को जज के रूप में नामित किया है? महमूद जमाल। याद रखिएगा, प्रश्न बन सकता है। आगे बढ़ते हैं। 1 जून 2021 को किसने असम राइफल्स के नए महानिदेशक के रूप में पदभार संभाला है? चौथे का सही जवाब क्या होगा? चौथे का सही जवाब है option B lieutenant general Pradeep Chandran Nair. Lieutenant general Pradeep Chandran Nair चौथे का ऑप्शन बी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मई 2021 में आश्रिता वी ओलेटी भारत की पहली महिला टेस्ट इंजीनियर के रूप में नियुक्त की गई हैं। वे किस राज्य से संबंधित हैं? पांचवें का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी कर्नाटक। कर्नाटक नाम याद रखिएगा, आश्रिता वी ओलेटी भारत की पहली महिला टेस्ट इंजीनियर हैं। किस राज्य से संबंधित है? कर्नाटक। 3 जून 2021 को किस देश के पूर्व राष्ट्रपति तथा प्रधानमंत्री अनिरुद्ध जगन्नाथ का निधन हो गया? छठे का सही जवाब है ऑप्शन बी मॉरिशस। मॉरिशस।
फाइव स्टार कैटेगरी का प्रश्न है सातवां। हाल ही में सात जून 2021 को कौन संयुक्त राष्ट्र महासभा के छिहत्तरवें अधिवेशन के अध्यक्ष निर्वाचित हुए हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है एग्जाम में। तो सातवें का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए अब्दुल्ला शाहिद। फिर से मैं पढ़ देता हूं, सात जून 2021 को कौन संयुक्त राष्ट्र महासभा के छिहत्तरवें अधिवेशन के अध्यक्ष निर्वाचित हुए हैं? अब्दुल्ला शाहिद। पूछा जा सकता है प्रश्न। देश के नए चुनाव आयुक्त के रूप में 9 जून 2021 को किसने पदभार ग्रहण किया है? देश के नए चुनाव आयुक्त। आठवें का सही जवाब हो जाएगा option B Anoop Chandra Pandey. Anoop Chandra Pandey. चलिए ऑप्शन बी है। किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री अनिरुद्ध जगन्नाथ का इक्यानवे वर्ष की आयु में तीन जून को निधन हो गया? यहाँ पे नौवे का सही जवाब है ऑप्शन ए मॉरिशियस। मॉरिशियस प्रधानमंत्री अनिरुद्ध जगन्नाथ मॉरिशियस। असम राइफल्स के नए महानिदेशक अभी हमने देखा, सही जवाब है lieutenant general Pradeep Chandran Nair. Lieutenant general Pradeep Chandran Nair. Five star category का प्रश्न है ग्यारहवां प्रश्न, किसने राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग एनएचआरसी के नए अध्यक्ष के रूप में पदभार ग्रहण किया है? तो पता होना चाहिए पैंसठ साल के बाद जो रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट के जज होते हैं वो बनते हैं मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष। तो हाल ही में एच एल दत्तू रिटायर्ड हुए हैं। अब जो नए व्यक्ति जो अध्यक्ष के रूप में पदभार ग्रहण किया है भारतीय राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का, वो है न्यायमूर्ति अरुण कुमार मिश्रा। ग्यारहवें का सही जवाब है option A. Five star category का प्रश्न है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। फिर से पढ़ देता हूं, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग भारत के नए अध्यक्ष के रूप में पदभार ग्रहण किया है सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज न्यायमूर्ति अरुण कुमार मिश्रा। ग्यारहवें का ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न देखिए, भारतीय बैडमिंटन संघ बीएआई के किस अध्यक्ष को चार वर्ष के लिए बैडमिंटन विश्व महासंघ परिषद में चुना गया है? बारहवें का सही जवाब है option A Himanta Biswa Sarma. Himanta Biswa Sarma. Kerala के मुख्यमंत्री के पद की शपथ लेने के साथ ही निम्न में से कौन लगातार दूसरी बार राज्य के मुख्यमंत्री बन गए? सही जवाब है Pinarayi Vijayan. Pinarayi Vijayan, option C. तेरहवें का सही जवाब है ऑप्शन सी पिनाराई विजयन। इस तरह के प्रश्न बन सकते हैं। राजस्थान के किस पूर्व मुख्यमंत्री का कोरोना की चपेट में आने से तिरानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया? सही जवाब क्या होगा? चौदहवें का सही जवाब है ऑप्शन सी हीरालाल देवपुरा। माली के प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो नई नियुक्ति है, माली एक राष्ट्र है, तो इसके प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही जवाब है option A Moctar Ouane. Moctar Ouane, option A. Spelling को देख लीजिए, मोक्टेर ओउने।
चलिए, संयुक्त राष्ट्र प्रमुख ने जाने माने किस ब्रिटिश राजनयिक को संयुक्त राष्ट्र की मानवीय मामलों की एजेंसी का प्रमुख नियुक्त किया है? सोलहवें का सही जवाब है option C, Martin Griffiths. Martin Griffiths, option C, Martin Griffiths. चलिए आगे बढ़ते हैं। पूर्व फुटबॉलर फोर्टुनाटो फ्रैंको का 10 मई 2021 को निधन हो गया। वे किस देश के प्रसिद्ध फुटबॉल खिलाड़ी थे? सत्रहवें का सही जवाब है ऑप्शन सी, भारत। सत्रहवें का सी है भारत। अठारहवां प्रश्न देखिए, किस देश की पर्वतारोही कामी रीता शेरपा दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट पर 25 बार चढ़ने वाली दुनिया की पहली पर्वतारोही बन गई हैं? तो अठारहवें का उनका संबंध किस देश से है? तो कामी रीता शेरपा नेपाल की हैं। अठारहवें का सी है। किस पूर्व केंद्रीय मंत्री एवं राष्ट्रीय लोकदल आरएलडी के अध्यक्ष का कोरोना की चपेट में आने से निधन हो गया? सही जवाब है option D, Chaudhary Ajit Singh. Chaudhary Ajit Singh. Professor M S Narasimhan का 16 मई को निधन हो गया। इस संबंध में कथनों पर विचार करें। तो बीसवें प्रश्न का मैं ऑप्शन बता देता हूँ, डी है, यहाँ पे सभी स्टेटमेंट सही हैं। वे एक प्रसिद्ध गणितज्ञ थे। उन्हें वर्ष 1975 में शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार प्रदान किया गया। वर्ष 1990 में उन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। सभी स्टेटमेंट सही हैं। तो ये एक बहुत फेमस गणितज्ञ थे एम एस नरसिम्हन। क्षेत्र विशेष पर प्रश्न बन सकता है। ब्रिक्स सीसीआई ने पर्वतारोही पूर्णा मालवत और सृष्टि जपुदी को वर्ष 2021-22 के लिए अपना वैश्विक ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। सृष्टि जपुदी किस खेल से संबंधित हैं? इक्कीसवें का सही जवाब हो जाएगा option D, badminton. Badminton. Srishti Japudi badminton. किसने केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो सीबीआई के नए निदेशक के रूप में 26 मई 2021 को पदभार ग्रहण किया? बाईसवें का सही जवाब है option B, Subodh Kumar Jaiswal. Important नियुक्ति है, इस तरह के प्रश्न बन चुके हैं, याद रखिएगा। बाईसवें का सही जवाब है option B, Subodh Kumar Jaiswal. Priyanka Mohite Nepal की किस चोटी को फतेह करने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं हाल ही में? तो तेईसवें का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, माउंट अन्नपूर्णा। इस तरह के प्रश्न भी आपको देखने को मिल सकते हैं। Option C, Mount Annapurna. Priyanka Mohite Nepal की किस चोटी को फतेह करने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं? माउंट अन्नपूर्णा। कौन भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड के अध्यक्ष सह प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त हुए हैं? सही जवाब है चौबीसवें का option B, Arun Kumar Singh.
अरुण कुमार सिंह। आरबीआई ने किसे कार्यपालक निदेशक ईडी के रूप में नियुक्त किया है? ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है। पच्चीसवें का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, राकेश जैन। राकेश जैन। केंद्र सरकार ने आरबीआई के केंद्रीय बोर्ड में नए निदेशक के रूप में किसको नामित किया है? सही जवाब है अजय सेठ। तो आरबीआई की दो नियुक्तियाँ, किसी भी नियुक्ति पर प्रश्न बन सकता है। केंद्र सरकार ने आरबीआई के केंद्रीय बोर्ड में नए निदेशक के रूप में किस व्यक्ति को नामित किया है? अजय सेठ। छब्बीसवें का ऑप्शन डी है। चलिए, कौन फिक्की लेडीज ऑर्गेनाइजेशन एफएलओ की नई राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में नियुक्त हुई हैं? सत्ताईसवें का सही जवाब है option C, Ujjwala Singhania. Ujjwala Singhania important नियुक्ति है। फिक्की से संदर्भ में प्रश्न बन जाता है। तो फिक्की लेडीज ऑर्गेनाइजेशन एफएलओ की नई राष्ट्रीय अध्यक्ष उज्ज्वला सिंघानिया, सत्ताईसवें का सी है। दिदिएर रत्सिराका का मार्च 2021 में निधन हो गया। वे किस देश के पूर्व राष्ट्रपति थे? अट्ठाईसवें का सही जवाब है मेडागास्कर। मेडागास्कर नाम है दिदिएर रत्सिराका, जिनका हाल ही में निधन हुआ, पूर्व राष्ट्रपति थे मेडागास्कर के। अट्ठाईसवें का ऑप्शन डी है। चलिए, केंद्र सरकार ने किसे भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण यूआईडीएआई का नया मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ नियुक्त किया है? फाइव स्टार कैटेगरी का प्रश्न रहेगा, इस तरह के प्रश्न बनेंगे। उनतीसवें का सही जवाब हो जाएगा option B Saurabh Garg. Saurabh Garg option B, उनतीसवें का ऑप्शन बी है। चलिए, केंद्र सरकार ने किसे भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण एएआई का नया अध्यक्ष नियुक्त किया है? सही जवाब हो जाएगा संजीव कुमार। इस मैगजीन में सारे प्रश्न के उत्तर मैं बता रहा हूं, अगर किसी उत्तर में कोई मिस्टेक हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। पर मेरे हिसाब से मैंने आंसर चेक कर लिए हैं, सभी आंसर लगभग सही हैं। तो तीसवें का यहाँ सही जवाब है ऑप्शन ए संजीव कुमार। मई 2021 में कौन राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के नए कार्यवाहक अध्यक्ष के रूप में नियुक्त हुए? अभी मैंने अभी आपको अध्यक्ष बताया था। अब आपसे प्रश्न पूछा गया है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के नए कार्यवाहक अध्यक्ष के रूप में कौन नियुक्त हुए हैं? तो इकतीसवें का सही जवाब है ऑप्शन डी न्यायमूर्ति जे एस खेहर। न्यायमूर्ति जे एस खेहर। तो ये कार्यवाहक अध्यक्ष थे और अभी थोड़ी देर पहले हमने देखा था वो अध्यक्ष थे, ठीक है। तो इकतीसवें का यहाँ ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न देखिए, किसने केंद्र शासित प्रदेश पुदुचेरी के नए मुख्यमंत्री के रूप में 7 मई 2021 को शपथ ग्रहण की है? बत्तीसवें का सही जवाब हो जाएगा option A N Rangaswamy. N Rangaswamy. बत्तीसवें का सही जवाब है ऑप्शन ए एन रंगास्वामी। 7 मई 2021 को पुदुचेरी के नए मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण किए। ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस की प्रमुख ममता बनर्जी ने 5 मई 2021 को पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण की है। इसके संदर्भ में कथनों पर विचार करना है।
लगातार तीसरी बार इस राज्य की मुख्यमंत्री बनी, सही बात है। देश के मौजूदा मुख्यमंत्री में वह अकेली महिला मुख्यमंत्री है, ये भी बात सही है। वह शीला दीक्षित के बाद लगातार तीसरी बार मुख्यमंत्री बनने वाली दूसरी महिला है। तो यहाँ पे तीनों ही स्टेटमेंट सही हैं। तैंतीसवें का ऑप्शन डी है, ये सभी, ठीक है। तो नियुक्ति कब हुई है? पाँच मई 2021 को। तीसरी बार जो है वो मुख्यमंत्री बनी है, तो ये पूछा जा सकता है एग्जाम में। चलिए, प्रसिद्ध हिंदुस्तानी शास्त्रीय गायक पंडित राजन मिश्रा का 25 अप्रैल 2021 को निधन हो गया। वह किस घराने से संबंधित थे? तो यूपी के एग्जाम्स में घरानों के ऊपर प्रश्न बनता है। चौंतीसवें का सही जवाब है बनारस घराना। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है, मैं दोबारा रिपीट कर दूं। प्रसिद्ध हिंदुस्तानी शास्त्रीय गायक पंडित राजन मिश्रा का 25 अप्रैल 2021 को निधन हो गया। वह किस घराने से संबंधित थे? तो उत्तर प्रदेश के बनारस घराने से संबंधित थे, ऑप्शन सी, ठीक है, ऑप्शन सी बनारस घराना, पंडित राजन मिश्रा। भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षण जीसी मुर्मू को किस प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय संगठन का बाहरी लेखा परीक्षक के रूप में चुना गया है? पैंतीसवें का सही जवाब है ओपीसीडब्ल्यू, ओपीसीडब्ल्यू ऑप्शन बी, पैंतीसवें का बी है। किसने असम के पंद्रहवें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण की है? इंपॉर्टेंट है, पंद्रहवें मुख्यमंत्री असम राज्य के। सही जवाब है छत्तीसवें का option C Himanta Biswa Sarma, Himanta Biswa Sarma, option C, छत्तीसवें का सी है, पंद्रहवें मुख्यमंत्री असम राज्य के। वर्ष 2021-22 के लिए किसकी अध्यक्षता में संसद की लोक लेखा समिति का गठन किया गया है? फाइव स्टार कैटेगरी का प्रश्न, ऐसे प्रश्न जरूर पूछे जाएंगे। लोक लेखा समिति संसद की 22 सदस्य होते हैं, 15 एक सदन से और 7 एक सदन से। तो इसमें लोक लेखा समिति सबसे बड़ी समितियों में से एक, इसके ऊपर होती है एक प्राकलन समिति, उसमें 30 सदस्य होते हैं, लोक लेखा समिति में 22 सदस्य होते हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट मानी जाती है समिति। तो लोक लेखा समिति का गठन किसकी अध्यक्षता में किया गया है? सही जवाब है अधीर रंजन चौधरी। प्रश्न बन सकता है, अधीर रंजन चौधरी जो इसका नेता होता है उसको कैबिनेट मिनिस्टर के बराबर की शक्तियां मिलती हैं, इस बात को याद रखिएगा। केंद्र सरकार ने किसे भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक सिडबी का नया अध्यक्ष प्रबंध निदेशक नियुक्त किया है? सिडबी का नया अध्यक्ष, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही जवाब है S Raman, S Raman, option D. किस तमिल अभिनेता और हास्य कलाकार का 17 अप्रैल 2021 को उनसठ वर्ष की आयु में निधन हो गया? उनतालीसवें का सही जवाब है ऑप्शन ए विवेक।
आधुनिक तुलसीदास कहलाने वाले किस वरिष्ठ साहित्यकार का 17 अप्रैल 2021 को कोविड 19 के कारण निधन हो गया? चालीसवें का सही जवाब है ऑप्शन डी, नरेंद्र कोहली। नरेंद्र कोहली। 6 अप्रैल 2021 को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किसे भारत का अड़तालीसवां मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया है? Five star category, most important question, ये क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा। क्रम संख्या भी पूछ सकता है आपसे। हाल ही में जो मुख्य न्यायाधीश नियुक्त हुए हैं उनकी क्रम संख्या क्या है? तो हमारे देश का सुप्रीम कोर्ट सबसे सर्वोच्च न्यायालय है सभी न्यायालयों में, और उसकी जब भी नियुक्ति होती है चीफ जस्टिस की, उस पर प्रश्न बनता है। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है ये। अड़तालीसवां, पहले तो ये याद रखिएगा, अड़तालीसवां, अड़तालीसवां मुख्य न्यायाधीश हमारे देश के कौन बने हैं? तो इकतालीसवें का सही जवाब है ऑप्शन सी, न्यायमूर्ति एन वी रमन। मार्क कर रहा हूं मैं ऑप्शन सी, इकतालीसवें का सी है न्यायमूर्ति N V Raman. Five star category का प्रश्न है। अड़तालीसवें मुख्य न्यायाधीश हैं हमारे देश के chief CJI, chief justice of India, अड़तालीसवें, ऑप्शन सी न्यायमूर्ति एन वी रमन। केंद्र सरकार ने हाल ही में आर्थिक मामलों के नए सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया है? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, बयालीसवें का अजय सेठ। ठीक है, अजय सेठ। आरबीआई के किस पूर्व डिप्टी गवर्नर का दिल का दौरा पड़ने से अड़सठ वायु की, अड़सठ वर्ष की आयु में निधन हो गया हाल ही में? तो सही जवाब है केसी चक्रवर्ती, तिरालीसवें का ऑप्शन सी है। भारत के किस पहले पर्यावरण मंत्री का हाल ही में निधन हो गया? Option B Digvijay Singh Jhala. Dronacharya award से सम्मानित हाल ही में किस प्रतिष्ठित निशानेबाज कोच का लगभग अस्सी वर्ष की आयु में निधन हो गया? तो पैंतालीसवें का सही जवाब है ऑप्शन ए संजय चक्रवर्ती। संजय चक्रवर्ती। महाराष्ट्र के गृह मंत्री अनिल देशमुख के त्यागपत्र के बाद निम्न में से किसे नया गृह मंत्री बनाया गया है? सही जवाब है दिलीप वलसे पाटिल। दिलीप वलसे पाटिल। दोस्तों ये पार्ट वन है, इसके बाद पार्ट टू भी है व्यक्ति विशेष का, उसको भी मैं लेके आऊँगा। पद्मश्री से सम्मानित हाल ही में किस मशहूर एवं दिग्गज अभिनेत्री का अट्ठासी वर्ष की आयु में निधन हो गया? सैंतालीसवें का सही जवाब क्या होगा? Option A Sasikala. Sagar Sarhadi का 21 मार्च 2021 को निधन हो गया, वो क्या थे, उनका क्षेत्र विशेष क्या था? तो ऑप्शन डी लेखक फिल्म निर्माता। अड़तालीसवें का है ऑप्शन डी लेखक फिल्म निर्माता। किसने राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड एनएसजी के नए महानिदेशक के रूप में पदभार ग्रहण किया है? सही जवाब है option C M A Ganapati. M A Ganapati उनचासवें का ऑप्शन सी है, राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड एनएसजी के नए महानिदेशक। इंपॉर्टेंट नियुक्ति है, प्रश्न बन सकता है। ठीक है, किस देश के राष्ट्रपति जॉन पाम्बे जोसेफ मैगुफुली का 17 मार्च 2021 का निधन हो गया? तो सही जवाब है पचासवें का ऑप्शन सी दक्षिणी सूडान। दक्षिणी सूडान।
चेमाचेरी कुन्नी रमण नायर का 15 मार्च 2021 को निधन हो गया, वो क्या थे? तो इक्यावन का सही जवाब है ऑप्शन बी, प्रसिद्ध कथकली नर्तक गुरु। प्रसिद्ध कथकली नर्तक गुरु नाम है चेमाचेरी कुन्नी रमण नायर। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। बावनवा प्रश्न देखिए, मार्च 2021 को स्टॉप टीबी पार्टनरशिप बोर्ड का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? बावन का सही जवाब हो जाएगा option B, doctor Harshvardhan. Doctor Harshvardhan. तो ये पार्ट वन है, इसके बाद पार्ट टू भी मैं लेके आऊँगा। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।